हालो एब्रीवन वेल्कम बैक टू मैं चेनल तो यह है 31 मैं की क्लिप और मॉर्णिंग का टाइम है तो मंदिर से ही अपना व्लॉग में स्टार्ट कर रही हूं आप सभी दर्शन कर दीजिए क्योंकि वह सारे मेरे प्यारे से सब्सक्राइबर से जिनको मेरा मंदिर देखना ब वर्ट शावेत्री पूजा में फूल आई थे तो मैंने पचा के रख दिये थे डेली नहीं आते हैं और इसके बाद इनोंने मेरे लिए बनाया है नीबू पानी क्योंकि मैं नहाई आई करके सारी काम वगड़ा किये थे पूजा की और मैंने कोसिस की इस मॉर्णिंग से व् जर्मियों में बनाएं आटे की रड़ू तो वह रेसीपी आप ज़रूर देखना तो व्लॉग को आपको एंड तक देखना होगा उसके लिए और पसंद आए तो प्लीज लाइक करना शेयर करना चनल को सब्स्क्राइब कर लिजेगा हेलो गाईज गुड आफटन नहीं गुड इवनिंग ही बोलूँगी क्योंकि साड़ी चार बच गया है और आज की डेट है 31 मैं और आज है मंगलवार मैं सुबह से ना व्लॉग स्टार्ट करने वाली थी पूजाबी कर ली मैंने और सोचा कि चलो मार्नी से अपना अपना व्लॉग बना रहे हैं तो ना पना व्लॉग बना रहे हूं ऐसा कैसे हो सकता है तो फिर मैं उठ गई और मेरे मुझे पर मत चाहिएगा क्योंकि अभी मुझे पूरा तैयादी होना है थोड़ी देर के बाद इसलिए मैंने कुछ भी नहीं किया बस क्या कहते हैं संस्क्रीम लगाया था मैंने कुछ भी लगाया तो जरूरी है पता इतनी कर्मी क्यों उठी है क्योंकि अभी नौ तप चल रहे हैं और आज साइथ 5-6 दिन है यह बदा रहे थे मेरे को तो नौ तप चल रहे हैं इससलिए तनी खतरनात गर्मी पड़ लिया तो यहां पर यहां पर कुछ पी रहे हूं जो शेयर नहीं कर सकती है मेरे हैथ के लिए इसलिए आपके साथ क्याश्या करना वस पानी मैं मिक्स करके पीना है और यह मैंने मलाई निकाल के अज़गी थी मॉर्निंग मैं ही तो मेरेट होगी टैंपरिचर पर है तो मैंने इसका खी बना कर दो बरतन देखेक हो यहां वहां जा बरतन मुझे बरतन हैं सुभ चाई पानी से लिखर के लंच तक बरतन है यह देखे रहा हूं कि बरतन थोड़ं थोड़ं थोड़ंभी में साफ करती रहती हो क्योंकि अगर नहीं करूना तो यह होगा कि लिन करने के लिए इसलिए बीच-बीच में जितने बड़तन होते हुआ साफ करते रहते हुँ टंकिया पाने खतम हो जाता है ना फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाती है तो अब इसको बैट की ही मुझे बनाना पड़ीगा घीकू और गर्मी हो रहे है कि इसमें बहुत ज्यादा और शायद सांको आमें एक शागी में जाना है तो दिनर की टंसन ना रहे शायद जाना तो पक्का है बट हम जाएंगे की नहीं जाएंगे यह नहीं पता क्योंकि इनकी मुझे उपर डिपैंड करता है वो रहे जेखेंगे चलेंगे तो ना घर्मी बहुत हो लिए और फिर जाना तयार होना फिर मुझे तो तयार होना ही आपको बता है तो मैं इसलिए पहले यह वाला वीडियो मैं ना मॉर्णिंग में ही शूट करने वाली थी मै जूट करना सहीं नहीं है वद्भू आने रगती है तो हाथ हो हात मैने मेरे बरतन भी जगह पर लगा देती हूं और घी भी बीच पीच में चलाती जा रही हूं क्योंकि डर लग रहा है कि कहीं बाहर ना आ जाए तो अभी काम पड़ जाएगा मेरे लिए इसलिए मैं किचन से कहीं दूर नहीं जा रही हूं जाओंगी तो ग्यास को बंद करकी कि बैठे बैठाए खर भूजा खा लिया अगी अभी मैंने बंद कर दिया क्योंकि गर्मी लग रही है तो थोड़ा सा मैं यहां पर आके पैट गई हूं और चुकि अब इस वाले रूम में करूंगी काम स्टार्ट अपना वही देख रहे हूं कि क्या काम स्टार्ट करूं म कि अधर के लिए के निकाल दिया क्योंकि मैंने वह सेट के साथ के पैने तो यहीं पर पढ़ to यहां पर डिया था और यहां पर डला है हमीली साड़ी जो कि कडल पैनी थी वह फोड़ कर लग दी है मैं ने ब्लावब आपको बहुत जल्दी दिखाओंगी मैं बहुत सारी जो किया जाएंगे तो फिर मैं आपको दिखाऊंगे तो घी मैंने इसलिए बंद कर दिया क्योंकि जब छीटे मानने लगता है तो मैं गैस को बंद कर देती हो और अगल आप इस तरह किसे बंद कर करके घी बनाएंगे तो आपकी घैस खराबरी होगी घैस वी उसे बचती है थोड़ा सा कूल डाउन हो जाएगा और फिर से आप उसको और करेंगे तो जब वो चीटे मानने की स्टेश पर आता है तब तक घी बंद करके दो तीर बार बंद करती हो इतने में मेरा घी बन जाता है तो मैंने बंद कर दिया है तो अभी मैं ना कॉमेंट देख ली थी तो मेरी मजबूरी थी हेर वाश करना एक बार मैं कर चुकी थी मुझे दूसरा हेर वाश करना था पूजा करने से पहले तो जब कभी-कभी आपकी मजबूरी फस जाती है तो आपको हेर वाश करना ही पड़ता है उससे पहले पूजाने कर सकते इसलिए मैंने हेर वाश किया था अब सारी चीज़े में यहां पर शेयर तो करती है है तो इसलिए मैंने यह रख किया था तो यह रख ज़री था मेरे लिए करना तो आप मुझे नहीं पता कि करते हैं तो कर लिए श्वंबाद भी था कल ठीख है और मेहने के लिए मेंदğl आ था वाइस कि मेन मंन करते हैं जू इननमे लगने मेहने तेपके मडाए मेना जाकी मेहना ने है चाहिए था जाए के लिए नहीं ये साथा अब है ना घर में चलाएंगे वेडियो पर कि तुम जब दिबू तब उदास हो जाती हूँ जब उदास हो गई ना कल तो यह मुझसे बोले कि तुम जाओ उपर जाओ बना लो अपनी और बना उगी तो तुम खुस रहोगी मतलब माइन तुम डाइवर्ड हो जाए बैसलिए उसके मेरी महंदी लगाई थी अर जरूरे कुछ जरूरी नहीं कि मतलब महवर लगानी लगने शुह जरूर्ण सम वहावर्ड महा वें जब लगाए ठीक कि वहुए सबिंगर सर्केशें सब्सक्रा हूं ऑका लगए तू यह उंगली महर्ड लगते तो दुमाल घाना रहे थोड़ा वह समान लेने के लिए मेंदी लेकर आने कि मिलको यादी नहीं रही एक दम से कौन लेकर आता है तो यार देली मेंदी लगाती है आज जब लगानी चाहिए तो नहीं लगाई ऐसा कुछ नहीं है मन है मेरा मिलको जब लगानी तब लगानी है मिलको टाइम नहीं था मेंदी लगाने का मेंदी कौन भी नहीं थी मेरे पास मैं मन भी ठीक रही था बहुत साथी दिजन होते हैं कोई अगर काम नहीं किया है मैंने तो इस पे इतना बवाल क्यों करना है यह है गर्मी लग लग ल आज मैंने कुछ भी निया पता है वीडियो स्टार्ट निया नहीं तो देखो यह मतला पूरने मैंने कों भी नहीं किया अपने वालो में तो गर्मी पोट पटी मैं अची लेट गई थी खाना खाने के बाद चलिए काम तो करना बढ़ेगा होते हैं काम स्टार्ट करते हैं तेयार ओने के बाद मिलती हु आपसे कि मैं क्या पहंते हूं तो गाइस यह है मेरा लुक और उपर ऊड़िये गर्मी यह मैंने साड़ी पेने पीछे आंकी ची के गया हूं है जो सुख्र हैं और इतनी गर्मी ऊ पुछ अमध कुछ भी चलिए चलते हैं एक दो रील बना ली थी मैं यहां पर आप समझ गयोंगे कि उपर मैं क्यों आई थी तुरिल बना ली मैंने और इंस्साग्राम पर आप लोग फॉलो नहीं किया तो कर ले देख लेना देख लेना दो चलते हैं और यह है चलो आव जल तो यह किसी से फोन पर बात करने लगे थे क्योंकि यह फॉन पर बात करते रहेंगे तो मैं अपना वीडियो शूट नहीं कर पाऊंगे मुझे डिश्टा होता है तो तब तक फिर मैंने यहां पर गैस को अन कर दिया सुचा की घी को मैं कम्प्लीटी कर लेती हूं इतना हो सके तो ऐसी पीच पीच में आ कि मैं घी बना रही थी क्योंकि मुझे किचन में और जाता काम तो है नहीं लेकिन अभी मुझे वीडियो में पूरे दो से धाई घंटे लगने वाले हैं उसके बाद हमें एक दो जगे और जाना है उसके बाद फिर हम शादी में जाएंगे तो फ वह बताओ जूतना कहां से निकले जा रहे हैं मतलब वोटा है तो इनके पास भी ना जूतो की कमी नहीं बहुत थे बहुत हैं के पास ना बर ती यह निकालते नहीं है इनकी वी मेरी जैसे है मतलब संभाल के रच के लगए बश्कित की देखे देखा रहें कि यह पताने मैं करा बैट बटावंगा देखा तो यहां पर दाशह नहीं है और बस यहां पर यह भी रियर्टी को जो कि कि यह पर दियार में यहाधा सबकुर्व कर दिकbelsा कि कर ऩूझ कर दो कि मुझे लगता है कि crux inning प्टानीं कि फिर लगता है कि चलो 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 तो फाइनली हम लोग घर से निकला है इन्हों नजूता अपना पसंद कर जा ना है अधान Vari affair ना था उनको तो बस अभी एक दो जगे और जाना था पहले लोग वहाँ पे गए वहाँ मैंने शूट नहीं किया और अभी हम लोग यहाँ पे आए हुए हैं तो यह इनके फ्रेंड के सिस्टर की शादी है जहां जहां पर हम लोग आये हैं और थोड़ा साथ दूर है हमारे घर से तो हम कोशिश करें कि जल्दे से जल्दी घर से यहां से निकल जाए क्योंकि फिर रात हो जाएगी ना ज्यादा तो सही नहीं रहता है और यह देखो आप कैमरा को देखते ही हैलो कर रहे हैं आप लोगों इस और इसमें लिए इतनी ज्यादा तीखी थी ना कि मैंको क्या बता है तो अभी देख रहे हैं कि क्या खाय क्या ना खाय क्योंकि यह बहुत हैवी हो जाता ना जैसे कि अलुट की तो मुझे इतनी गर्मी पसंदी नहीं आपको पता है तो यहां पे मैं मैंने ले लिए तो आप खड़े हो तो मैं आपके लिए भी ले लूँगी प्लेट में तो बस यहां पे थोड़ासा हजी मजा कम लोग कर रहे हैं और बस यहां पे यह मुंग दाल का चुछीला होता है ना पनीर के स्टापिंग भर की यह वही वादा चीला है जिसको खटी मिटी चटने के स दौप में ऐता है तो देखो के लिए भी मैं ले जाता है तो दो दो हातों में मीरी प्लेट है और यह मैंने यहां के लिए वी लेकी दे दिया और उसके बाद मैंने है यहां थे मिली फेड ereक ची तो मैंने कहना भॉए था मतलब एक फुलका कह आता बस मैंने पूरी भी ने नूरल्स बगएरा मैंने सब कुछ भी नहीं खाया था क्योंकि मैं अभी थोड़ा सा मैडिसी ले रही हूं तो इन सब चीजों का वाइडी कर रही हूं और यह लास्ट मैं खा रही हूं मैं आइस क्रीम क्योंकि मीठा तो मैं खाती नहीं हूं बाहर का अभी हम लोग खाती के हो गए हैं और इस बीच में बहुत सारे फ्रेंट्स विले थे इनको तो बीच बीच में यह बाती भी करती रही तो मेरा भी असे टाइम गया मैं खड़ी रही क्या करती मैं क्योंकि जब हम कहीं नहीं जगे जाते ना जहां पर हम किसी को जानती नहीं तो फिर वहां मतलब औ और अब इनकी वाहिव भी आएंगी मैं आपको उनसे भी मिलवाओंगी तो यहां पर दीखियो न्यू कपल जो वो स्टेज पर आ गया है और यह है भाईया भाबी यह देखिया मैं आपको मिलवा रही हूं यहां पर भाईया ने भुला लिया था उनको क्योंकि घर में जब यहां पर जैमाल बगरा वाला कारिकरम चल रहा है और हम लोगों भी इस तेज पर जाके फोटो क्लिक कर वाई थी तो बस यहां पर यह सब होने के बाद अब लोग निकलेंगे घर के लिए और बहुत लेट हो गया ता निकलते निकलते यहां पर मैंने एक रील भी बनाई थ है तो मेरी साड़ी कैसी लग रही है बहुत ही सिंपल सुवर पैन के थी क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है और मैं वीडियो के लिए तियार हुई थी तो फिर यह वो लेकि चलो चलना है तो फिर मैं एस हम लोग अभी आ गए शादी मैं से लास्ते में ही है सिटी बज गयते हैं तो भी थोड़ा थोड़ा अंधिरा आरा होगा क्योंकि हम लोग रास्ते मैं न इसलिए लाइट अगी लाइट जाते थी इनोंने बिल्कुल भी मेला वीडियो शूट करके नहीं दिया यह अपने में बिजी हो जाते हैं के फ्रेंड मिल जाते हैं कोई भी न तो फिर यह भूली जाते हैं वैसे भी न यह फिला वीडियो शूट नहीं करते मैं करती हो की अभी हम लोग चापाटी पे आ गए हैं गवालिय चापाटी अभी यहां पर इतनी सारी गाड़िया खड़ी हुए हैं तिको बार मजे तक भी खाओ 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 रात को भी अच्छा बुजन बना था खाना बहुत अच्छा लगा खाना स्वाधिस्ट था और अपी हम लोग करते हैं इस टेस पे हमने फोटो किलिक कर भाई है मैंने वीडियो नहीं शूट करवा पाई और भाईया बाभी से भी मिलके बहुत अच्छा लगा चलिए अब अच्छा काम चलिगा एक वीडियो भी एडिट करना है जो शूट किया है और हाँ बस कप्ड़े अप्री चेंज करेंगे फेस वाश करेंगे और वही साले जो सुने से पहले करके साले काम होते हैं हम काम भी रहेंगे तो मतलब एक दो पचे है इस टाइपे ट्रैफिक नहीं अच्छा लग रहा था फिर मैंना यह लाइट वीड जूल्री पहने अपनी अच्छा लग रहा है ना अच्छा लग रहा है तो क्या करो बहुत लूस पहना क्योंकि यह गर्मी हो रही है इसे ना बहुत प्रोब्रम होती है चपक जाता एकदम से ना चलिए घर पहुच के मि अच्छा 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 आने के बाद एकदम से मेरी तबियत बिगड़ने लग गई थी मुझे घपराट होने लगी थी पता नहीं क्यों और फिर मैंने कपड़े अपने चेंज करके फटा पर से मैं नहाई और नहाने के बाद अपना नाइट ड्रेस में आई मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं किया क्योंकि एकदम से तबियत मेरी खराऊ होने लगी थी और ज और तो दर्वो ने चाहते हैं क्योंकि मैं अपने लिए तो यहां पर काजु वादान पिस्ता और जो गरी होती तो यहां पर कढ़ाई रगती हैं कढ़ाई में फोड़ा सभी डालूंगी मैं क्योंकि ब्राइफूर्स को मुझे फ्राइ करना है तो पहले मैं इसमें बदाम तो यह बादाम को थोड़ा सा टाइम लगता है फ्राइब होने में और हलका सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा बहुत ज्यादा नहीं जलाना है ड्राइफूर्ट बहुत जल्दी इसे फ्राइब हो जाते है ठीक है वह व्युक्त गैस का फिलिम सिम्प लगता है तो बस ट्राइब तरफ लड़ू में यहां गोल्डन ब्राउन हो गए हैं आप देख सकते हैं का कलर और ESS इतरीकत से थोड़े-खर कि में ऐसा एलाएक फapर लोड़ा से घी और डाल लोगी आप इसमें और वी पसंद कि अपने टार फूट वोससे डाल सकते हैं जैसे कि मेर बास चा लिए बहुत अच्छा बाता है कि आप डाल सकते हैं मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला और ड्राइफ функ मैंने इसके बाद मैंने यहांपे गया हुआ चीजें उसमें मैंने डॉल धुर गी और या थे सोगना है कियूंकि इतना इतना मेसर मैं नहीं किया और ँसको करना है अच्छे से रोस्ट today पूखा जाती हूं कि इस तरीक की बैड़ जाती हूं कि यहां से बढ़ा सकती रहीं तो यह जो आटा है कड़ाय में लग जाएगा और आप देख सकते हैं कितना अच्छा इस चलाया है कंटिन्यू मैं यह ने चल आया है आदा घंडा मुझे लग गया था तो गर्मियों में काली मिर्च के लड़ू बहुत फायदा करते हैं मेरी मम्मी बनाया करती थी तो मैं मम्मी को देखती थी कि मम्मी सिर्फो सिर्फ काली मिर्च की बनाती थी मैं तो इसमें ट्राइफूट भी डाल रही हूं मम्मी नहीं डाल अधनी ड्राइफूर सिर्काली मिर्च और घी में आटे को बुनके चीनी डाल के लड़ू बनाती थी तो मैं यहां पे रूम में ही लेकर के आ गई हूं क्योंकि किचिन में काम करना पॉसिबल नहीं हो रहा है और इस ताइम पे बहुत गर्मी हो जाती है चार साड़े चार पा और मार्केट में आप सिर्फ उसे बूरा भी ढाल सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो चीनी का पाउडर बना कि उसको भी डाल सकते हैं मेरे बुरा रखा हुआ था मुझे इसे खतम करना था मैंने भी लड़ू के लिए मंगाया हुआ था तो मैंने थोड़ा सा बूरा ड लड्डू आपको तो बहुत फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा रहे हूं लेकिन मुझे 15-20 मिट लगे थे लड्डू बनाने में क्योंकि अभी गरम-गरम है फटा-फट से बन जा रहे हैं और घी भी एक तम परफेक्ट रहा ना तो ज्यादा है ना तो कम है लड्डू पाउडर आटे के लड्डू में पसंद नहीं है तो बस यह है मेरे आटे के लड्डू रैसेपी आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक करना चनल को सब्सक्राइब करने जाद श्यादा शेयर करना व्लॉग पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना आपको क्या अगर्ट नहीं तक किले बाइ-बाइ-बाइ-टे केर थाइक पुर्ट वोचिंग वाचिंग पाउच्ग